Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज की जो क्लास है उसमें हम integration, एप्लीकेशन ऑफ integration मतलब क्षेत्रकलन या कह लीजिए वक्रों के मध्य का क्षेत्रफल, area between the two curves, area between the curves को कंटिन्यू करेंगे। इसके पहले कल और परसों जो क्लास हुई है उसमें भी हमने लेक्चर वन और लेक्चर लेक्चर टू कंटिन्यू किया है। आज लेवल ऑफ डिफ़िकल्टी बढ़ाएंगे और कुछ और हाई लेवल के क्वेश्चंस करेंगे। चलिए तो पहला क्वेश्चन ये देखते हैं, बहुत ही सरल क्वेश्चन है, इसको मैंने लेक्चर नंबर वन में भी कराया है। जल्दी से इस क्वेश्चन को करने का प्रयास करेंगे, इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, समाकलन विधि से वक्रों x square equal to four y और x equal to four y minus two के अंतर्गत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो आपके पास में यहाँ पर दो वक्र हैं, पहला है x square equals to four y जो कि एक पैराबोला है, किधर जाएगा, y की पावर वन है, मतलब ये ऊपर की तरफ पैराबोला जाएगा। इसको खींच दीजिए बड़े प्यार से, ये हो गया। दूसरी जो लाइन है x equals to four y minus two, तो इसको मैं लिख सकता हूँ x minus four y equals to minus two. So x upon minus two और minus four y upon minus two equal to one. So so simple, x upon minus two और माइनस माइनस कैंसिल और y upon two by four equals to one, तो ये कैंसिल हो जाएगा वन बाई टू, मतलब x में माइनस टू का इंटरसेप्ट और y में कितने का, वन बाई टू का। तो ये देखिए x में माइनस टू मतलब ये पॉइंट जो है अपने पास में x में ये है माइनस टू और y में जो पॉइंट जा रहा है अपने पास लाइन का, ये कितना जा रहा है, ऐसी लाइन जा रही है। इसका हमको कोई ज़्यादा उपयोग नहीं है कि ये क्या कर रही है, हमें मेन चाहिए है ये वाले पॉइंट, क्योंकि देखिए जो एरिया हमारे पास है, हमको हमारे पास जो रिक्वायर्ड एरिया है वो कौन सा वाला है, हमारे जो काम का एरिया है ये अंदर वाला एरिया हमें चाहिए, जिसको मैं येलो कलर से शेड कर रहा हूँ, ये देखिए। तो ये येलो कलर से शेडेड एरिया जो शुरू हुआ है यहाँ से लेकर के यहाँ तक शुरू हुआ है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले ये कट पॉइंट चाहिए है, तो ये वो कट पॉइंट वो है जहाँ पर लाइन और पैराबोला दोनों एक दूसरे से भिड़ते हैं। तो आइए लाइन और पैराबोला को हम सॉल्व करते हैं। तो लाइन हमारे पास है x equal to four y minus two और पैराबोला है x square equal to four y. हमें किसके लिए सॉल्व करना है, x के लिए। तो दोनों इक्वेशन में से x को लेकर के आओ। तो देखो भाई यहाँ से y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स स्क्वायर अपॉन फोर, या है ना, या यहाँ से y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, x प्लस टू, बेटर ये है x plus two upon four equal to कितना, y, इस वाले इक्वेशन से। और ये उठा करके आप पहले वाले में पुट कर दो। पहले वाला क्या है, x square equal to four है, y की जगह x plus two by four, four से फोर हो गया कैंसिल, तो x square minus x minus two equal to zero. So x square minus का टू एक्स प्लस का एक्स और माइनस का two equal to zero. So simple guys. So x minus two और plus one x minus two equal to zero. So x equal to minus one and x equal to two. तो एक कट पॉइंट क्या बन गया हमको, माइनस वन, और एक कट पॉइंट आपके पास क्या बन गया, टू। मतलब आपके पास जो ग्राफ का एरिया बनेगा वो माइनस वन से टू तक का बनेगा। अब ध्यान से देखो यदि इस रीजन को, तो इसमें क्या करना पड़ेगा हम लोग को, इसको थोड़ा सा मैं ये लीजिए, ये अपने पास में रीज़न है। हाँ कुछ बोल रहे हो?
सर जो टू कॉमन निकाले हैं वहाँ से एक्स कॉमन निकलेगा ना सर?
जो टू कॉमन निकाले हैं उधर से एक्स कॉमन निकलेगा।
लास्ट सेकेंड
अच्छा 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 अच्छा, एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली, यहाँ पे एक्स आएगा तो ठीक है, फिर वैल्यू हालांकि वही सेम रहेगी, लिखने में मिसप्रिंट हो गया, बिल्कुल सही है। सो फिर भी सेम चीज़ें आएंगी, x minus two and x plus one equal to zero, ठीक है ना।
जी सर।
चलो तो देखो अब यहाँ पर क्या है आपके पास में, यहाँ पर आपके पास में ये जो एरिया है आपके पास में जो बन रहा है, ये जो एरिया आपके पास में बन रहा है, कुछ हालत ऐसी, इसको जूम करने के बाद में देख लीजिए, आपको ये अंदर वाला एरिया निकालना है। तो लाइन का शेडेड एरिया कहाँ होगा, लाइन का जो शेडेड एरिया है, लाइन का शेडेड एरिया कहाँ से कहाँ तक बनेगा, ये देखिए ये लाइन है, ये यहाँ से यहाँ तक ये लाइन चल रही है। तो ये लाइन कितना एरिया बनाएगी एक्स एक्सेस के साथ में, ये लाइन जो है एक्स एक्सेस के साथ में ये पूरा एरिया बनाएगी, ये रेड वाला पार्ट बनाएगी, बिल्कुल बनाएगी। और ये जो पैराबोला है, ये पैराबोला एरिया कितना बनाएगा एक्स एक्सेस के साथ, ये बात आप लोग को हजम होती नहीं है क्योंकि वो नीचे बनाता है एरिया, आपको तो लगता है अंदर ही बना ले। ये पैराबोला भाई साहब यहाँ है, ये गया है, और ये पैराबोला कितना एरिया बनाएगा अंदर, ये बना रहा है भाई साहब इधर। अगर आप इस पूरे लाइन के एरिया में से ये ब्लू वाले पार्ट को माइनस कर दोगे तो भाई साहब केवल इसके बीच का ही तो एरिया बचेगा जो आपको चाहिए है, बचेगा कि नहीं बचेगा? तो आपको पूरे वाले पार्ट में से, मतलब लाइन के शेडेड पार्ट में से ये वाला एरिया आपको माइनस करना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ से यहाँ तक लाइन का एरिया, तो आपके पास आएगा एरिया जो आपको चाहिए इक्वल्स टू माइनस वन से लेकर के टू तक वाई लाइन, लाइन का वाई यूज़ करो और क्या लगाओ डी एक्स, है ना, और माइनस डी एक्स, एक्स की लिमिट कितनी, माइनस वन से लेकर टू तक। किसका वाई यूज़ करोगे भाई साहब, पैराबोला का। किसका यूज़ करोगे, पैराबोला का। बोलो भाई मुकुल कर लोगे अब कि नहीं कर पाओगे, अभी भी कराऊं क्या आगे,
Yes sir.
डन ना,
Yes sir. Sir थोड़ा area not a parabola.
चलो ठीक है, हाँ ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको अभी इसकी फाइल भी भेज दूंगा मैं आप लोग को ग्रुप में। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, डन। <clears throat> नेक्स्ट, कल जहाँ तक कर लिए थे क्वेश्चन उसके आगे की बात करते हैं आज। <clears throat> ये देखिए कल ये क्वेश्चन कर लिया था हमने, टेंथ कर लिया था, नाइन्थ कर लिया था, ये दो बार आई थिंक रिपीट हो गया। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेंथ, इलेवेंथ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, थर्टीन डन, फोर्टीन डन, फोर्टीन भी कर लिया हम लोगों ने। बहुत अच्छा क्वेश्चन था फोर्टीन, मैंने शॉर्ट ट्रिक बताई थी शानदार इसके लिए। आज क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बारी है। देखो भाई साहब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन थोड़ा सा क्या कह रहा है, इसके लिए आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का ज्ञान होना चाहिए। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री मतलब क्लास इलेवेंथ का चैप्टर जिसमें आप लाइन वगैरह ड्रॉ करते थे, उसका थोड़ा सा ज्ञान आपको होना चाहिए, तब आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि उस त्रिभुज का क्षेत्रफल समाकलन द्वारा ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाएं ये हैं। तीन भुजाएं आपको दी गई हैं, एक दी गई है y equal to two x plus one, एक दी गई है y equal to three x plus one और एक दी गई है <clears throat> x प्लस फोर। लो भाई आ जाओ, डायग्राम बनाते हैं तीनों का, फिर समझ में आएगा कैसे करना है। त्रिभुज की भुजाएं आपके सामने दी गई हैं, तीन भुजाएं दी गई हैं, आपको इन तीनों के डायग्राम बनाना है। तो सबसे पहले एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ड्रॉ कर लीजिए। ये आपका वाई एक्सिस है, ये आपका एक्स एक्सिस है, ठीक है। एक्स एक्सिस ये दोनों मूल बिंदु होता है, इसको एक्स बोलते हैं, इसको एक्स डैश बोलते हैं, इसको वाई बोलते हैं और इसको वाई डैश बोलते हैं। ये बन गया हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस, मूल अक्ष, जिसकी भुजाएं y equal to two x plus one. अब वही चीज़ है भाई, y equal to two x plus one को अपन को ड्रॉ करना है। कैसे ड्रॉ करें, या तो आप वही इंटरसेप्ट फॉर्म में बना लीजिए, इसको अंतःखंड रूप में बना लीजिए, नहीं तो कुछ बच्चे x की वैल्यू जीरो डाल के y निकाल लेते हैं और y की वैल्यू जीरो डाल के x निकाल लेते हैं, वो कर लो। मैं एक छोटा सा आइडिया आपको बताता हूँ जो जल्दी काम करेगा। देखो भाई ये क्या लिखा है, y equal to m x plus c के रूप का, मतलब कितना अंतःखंड काट रहा है, एक का अंतःखंड, और m क्या है, दो, दो यानी धनात्मक, मतलब इसका जो वो है प्रवणता है धनात्मक है और एक का अंतःखंड है। तो बच्चों ये जो रेखा जाएगी ये लगभग लगभग एक का अंतःखंड वाई अक्ष से काट करके ऐसे जाएगी, ये जाएगी, ये देखिए ये रेखा इस तरीके से जाएगी, ठीक है ना। मगर अब इतने चक्कर में मत पड़ो, क्योंकि आपको देखो बिंदु तो निकालना ही पड़ेगा, तो इससे बेटर है कि आप इसको सॉल्व कर लो। सबसे अच्छा तरीका वही एक्स वाई वाला भी है और ये भी है। तो एक काम करता हूँ मैं, क्या करूँगा इसको minus one equal to two x minus y, ये लो वाई को इधर ले आया, वाई को इधर वन जान दिया, तो ये कितना हो गया two x upon minus one और minus y upon minus one, ठीक है ना, इक्वल टू कितना हो गया वन। तो भैया x upon minus one by two और प्लस वाई अपॉन वन, मतलब x में कितने का अंतःखंड, वन बाई टू का, है ना, और y में कितने का, वन का। तो ये देखो इसको मान लो वन बाई टू है और ये मान लो वन है, ये यहाँ से एक रेखा जान दीजिए, ये आपके पास एक रेखा बन गई, ठीक है, ये रेखा आपने बना ली पहली। चलो पहला हो गया। दूसरी रेखा के जुगाड़ में लग जाइए, y equal to three x plus one, तो y में वन का ही अंतःखंड आएगा और y की वैल्यू जीरो रख दो तो माइनस वन बाई थ्री आएगा। आप y की वैल्यू जीरो रख के देखिए, x इक्वल टू कितना आएगा, माइनस वन बाई थ्री, तो x में माइनस वन बाई थ्री और y में वन, ओ ये है अपने पास x में माइनस वन बाई टू और x में माइनस वन बाई थ्री मतलब और छोटा, x में माइनस वन बाई थ्री मतलब और छोटा, और x इक्वल टू फोर एक रेखा। तो भाई साहब x में माइनस वन बाई थ्री और y में वन, यहाँ से ये वन बाई टू है माइनस का, यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर क्या होगा वन बाई थ्री। देखिए बड़ा डायग्राम कॉम्प्लेक्स टाइप का बन रहा है, और यहाँ से फिर आपको ये ले जानी है, तो ये रेखा इधर की तरफ जाके ऐसे हो जाएगी, हो जाएगी ना, जाती जाएगी, और फिर आगे जा कर के इसका शेप बड़ा होता जाएगा, जो भी होता होगा होगा। और अगली रेखा क्या है, x इक्वल टू फोर, तो x में वन टू थ्री फोर, ये लो भाई यहाँ से मिला दो, ये बन गया x इक्वल टू फोर। अब आपको बन रहा है इससे बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालो। ये देखो ये बन रहा है इसका त्रिभुज, और आपको इसका क्षेत्रफल त्रिभुज का निकालना है, ठीक है ना। तो देखिए एक बिंदु तो आपके पास यहाँ पे निकालना पड़ेगा जहाँ पे ये दोनों लड़ रही हैं। तीन बिंदु आपके पास आने वाले हैं और आपको तीन बिंदुओं पर काम करना है, उन तीन बिंदुओं को निकालना है। पहला बिंदु यहाँ पर, दूसरा ये और तीसरा ये। अब इन तीनों के बीच का एरिया आई होप आपको ये दिखाई दे रहा है। तो ये बिंदु कैसे निकलेगा भाई? ये बिंदु ऐसे निकलेगा कि ये वाली लाइन और ये वाली लाइन लड़ रही है यहाँ पे, तो दोनों को हल कर दो। तो y equal to three x plus one और y equal to two x plus one, मैं तो कहूँगा सीधे माइनस कर दो, बड़े प्यार से आंसर आ जाएगा। Y से y कैंसिल, वन से वन कैंसिल, और three x minus two x यानी कि x बराबर कितना, जीरो। तो मतलब इस बिंदु पर यहाँ पे जो लड़ रही हैं ये एग्जैक्टली यहीं पर लड़ रही हैं y एक्सेस पे, तो y एक्सेस पे x की वैल्यू कितनी हो गई है, सॉरी ज़ीरो, और y की वैल्यू निकाल दो, जब x की वैल्यू ज़ीरो डाल दोगे तो कितना आएगा, वन, जीरो कॉमा वन। तो एक बिंदु कितना आ गया, जीरो कॉमा वन। तो देखिए भाई साहब ये देखो जी, ओ हो हो माइनस वन लिख दिया भाई साहब ने, जी भी वजह वन ही होगा, जीरो कॉमा माइनस वन कहाँ से आ जाएगा, पूरा ग्राफ तो ऊपर बन रहा है। तो एक बिंदु अपने पास मिल गया कितना, जीरो कॉमा वन। चलो अगला बिंदु निकालना है अपन को, कैसे निकलेगा। ये देखिए यहाँ पर ये लाइन जा रही है, ये कौन सी थी, दूसरी वाली लाइन, ये वाली। तो y equal to three x plus one है, और इसको कौन काट रहा है, यहाँ पर x इक्वल टू फोर।
है ना, ये लाइन काट रही ना, x equal to four काट रही है, तो यहाँ पे x की वैल्यू फोर डाल दो, तो थ्री इंटू फोर कितना, ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन कितना हुआ, थर्टीन, मतलब यहाँ पर पॉइंट क्या बनेगा, फोर कॉमा थर्टीन।
Yes.
तो ये जो पॉइंट अपने पास आ गया, ये देखो ये बन गया फोर कॉमा थर्टीन, देख क्या, ये जीरो कॉमा माइनस वन, ये फोर कॉमा थर्टीन। तीसरी लाइन जा रही है, कौन सी है, तीसरी लाइन है टू एक्स प्लस वन, तीसरी लाइन है टू एक्स प्लस वन, ये जा रही है लाइन जो है, इस लाइन का नाम है जो है टू एक्स प्लस वन। अब ये भी लड़ रही है किससे, फोर से, तो यहाँ पे फोर डाल दो, तो two into four plus one कितना हुआ, दो चौके आठ और एक नौ, तो पॉइंट क्या बन गया, फोर कॉमा नाइन। फाइनली आपको ये एरिया निकालना है, इसके बीच का शेडेड एरिया आपको निकालना है। तो कैसे करोगे, देखो भाई इंटीग्रेशन लगाना है, और यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो है आप एरिया काउंट कर लो with respect to x axis, with respect to x axis. मतलब आपके पास जो है, एक सेकेंड इसको थोड़ा सा इरेज करके और अच्छे से डिटेल में बताता हूँ तो आपको क्लियर हो जाएगा इसी डायग्राम का यूज़ करके। ये देखिए, अगर आप जो है यहाँ से लेकर के ये जो लाइन है, ये एरिया कितना शेड करेगी, देखिए ध्यान से, ये लाइन हमारे पास ये पूरा का पूरा एरिया शेड करेगी, करेगी नहीं करेगी। उसके बाद ये लाइन एक ही सीधाई में है, है ना, तो इसकी कोई चिंता मत करो क्योंकि x इक्वल टू फोर है। ये पूरे एरिया में से अगर इस नीचे वाली लाइन का एरिया आप माइनस कर दें, नीचे वाली लाइन का एरिया कौन सा होगा, ये वाला। अगर पूरे में से इस नीचे वाले लाइन का एरिया माइनस कर देंगे तो बताओ मेरे को मुकुल, क्या ट्रायंगल का एरिया वापस रह जाएगा कि नहीं रह जाएगा? हाँ। अब लिमिट कौन सी लगेगी भाई साहब, देखिए जो ऊपर वाली लाइन है उसमें एरिया शेड करने के लिए x की शुरुआत कहाँ से हो रही है, जीरो से, और x कहाँ तक चल रहा है, चार तक, तो पहले लिमिट लगेगी जीरो से लेके चार। फंक्शन किसका यूज होगा, ये ऊपर वाली लाइन का।
Yes sir.
ओ मतलब हमको ऊपर वाली लाइन का y यूज करना पड़ेगा। तो भाई साहब ऊपर वाली लाइन क्या थी, y is equal to है ना x plus one by three, ऐसा कुछ था। तो ऊपर वाली लाइन में देख लेता हूँ, ऊपर वाली लाइन थी अपने पास में y equal to three x plus one, y equal to three x plus one. तो ऊपर वाली लाइन में हमारे पास ये होगा थ्री एक्स प्लस वन का डी एक्स। और नीचे वाली लाइन क्या थी भाई साहब, नीचे वाली लाइन थी, ये लिमिट क्या लगेगी, जीरो से लेकर के फोर, जीरो से लेके फोर, क्योंकि x कहाँ से कहाँ बदल रहा है, जीरो से लेके फोर तक, और लाइन का इक्वेशन था टू एक्स प्लस वन का डी एक्स, ठीक है। तो जीरो से लेके फोर तक Three x plus one, okay, और जीरो से लेके फोर तक टू एक्स प्लस वन का डी एक्स। डन, इसको हल कर दीजिए, आपके पास आंसर आ जाएगा। बताइए कर लेंगे कि नहीं कर पाएंगे
Yes
मुकुल? हाँ, बस यही अप्रोच थी कि कौन सी लाइन में से किसको माइनस करना है, बस पॉइंट निकालिए और किसको किससे माइनस करना है देख लीजिए और आंसर आ जाएगा। इसका आंसर है एट।
sir point एक बार और बता
एक बार पॉइंट ये वाले बता दें फिर से, ये वाले पॉइंट भाई देखिए ये पॉइंट कैसे मिला है, ये दोनों लाइनों के इंटरसेक्शन से मिला है, मिला है ना।
yes yes sir
तो दोनों लाइन जो आपके पास में है थ्री एक्स प्लस वन और टू एक्स प्लस वन, दोनों को सॉल्व कर दीजिए। तो अपने पास एक लाइन है three x plus one y equal to three x plus one एक लाइन, और दूसरी लाइन है y is equal to two x plus one. वो अपने तरीके से टेंथ क्लास के मेथड से सॉल्व कर दो, माइनस कर दो, तो वाई से वाई कितना जीरो, थ्री एक्स से टू एक्स कितना एक्स, और वन से वन कितना जीरो। तो पहला पॉइंट क्या आ गया x equal to zero, और x इक्वल टू जीरो पे y निकाल लीजिए, तो x इक्वल टू जीरो पे y पुट कर दो, इसे में किस में कितना आएगा y इक्वल टू वन।
zero
तो पहला पॉइंट आ गया जीरो कॉमा वन, ये वन है बेटा, ये माइनस वन नहीं है, zero comma one.
yes sir one
Then इसके बाद आपके पास ये जो लाइन है, इस लाइन का नाम है क्या है y equal to three x plus one.
yes
Three x plus one में देखो ये लाइन क्या थी, ये लाइन थी x इक्वल टू फोर, मतलब इसमें हर जगह x का कोऑर्डिनेट क्या है फोर है। क्या है x का कोऑर्डिनेट फोर है, है ना।
four
तो आप जो है इस लाइन में y is equal to three x plus one में x की जगह फोर डाल दो, तो तीन गुणे चार प्लस एक, बोलो तीन चार बारह एक कितना हुआ तेरह, तो y की वैल्यू कितनी आ गई थर्टीन। बट हमारे काम का y नहीं है, क्योंकि हम जो integration कर रहे हैं किसके लॉन्ग कर रहे हैं x के लॉन्ग, y रखा हुआ है बट वो अपने किसी काम का नहीं है।
yes
आ गया समझ में ना, अपन x के साथ खेल रहे हैं। कर लोगे आप, चले आगे बच्चों, चलो अगला क्वेश्चन है परवलय y equal to x square और y equal to root x mod x से घिरे हुए क्षेत्र का क्षेत्रफल बताइए।
yes
देखो भाई सब कुछ नहीं बोला है कि एक तरफ की दो तरफ, मतलब पूरा पूरा क्षेत्रफल अपन को निकालना है। तो y equal to x square क्या होता है, ये देखिए आपके सामने पैराबोला होता है, आप जानते हैं। और y equal to mod x का ग्राफ ये हुआ करता है, ये और no, y equal to mod x का ग्राफ ये हुआ करता है।
yes
आपको ये वाला एरिया निकालना है, आपको ये वाला एरिया निकालना है, ठीक है ना। अब देखिए ये जो लाइन है, आप जब मॉड एक्स को सॉल्व करते हैं y equal to mod x, तो देखिए x ग्रेटर देन जीरो के लिए ये जो लाइन निकलती है वो क्या है, x है। अब x ग्रेटर देन जीरो के लिए इंडिविजुअली आप देखें तो ये जो लाइन का इक्वेशन होगा क्या होगा, y इक्वल टू एक्स, क्योंकि ग्रेटर देन जीरो के लिए ये जो लाइन निकली है इसका नाम पड़ गया y इक्वल टू एक्स, और लेस देन जीरो के लिए ये जो लाइन निकली है उसका नाम पड़ गया y इक्वल टू कितना, माइनस एक्स, क्योंकि लेस देन जीरो के लिए पीछे जाएगी लाइन, है ना।
yes yes sir
x की वैल्यू लेस देन जीरो के लिए ये वाली लाइन मिल रही है, तो इसका नाम क्या पड़ गया y equal to minus x.
minus
तो क्यों ना हम एक तरफ का एरिया निकाल के दो गुना कर दें, क्योंकि जितना इधर बन रहा उतना इधर बन रहा।
yes
भाई पैराबोला तो सिमेट्रिक होता है ना, जितना इधर उतना उधर।
yes
आइए तो कुल मिलाकर के हमारे पास करना क्या है हमको, हमारे पास एक पैराबोला है ये पैराबोला हमारे पास, हमारे पास एक लाइन है y इक्वल टू एक्स और हमें इस एरिया को निकालना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम कट पॉइंट निकालते हैं दोनों का, x का। तो पैराबोला हमारे पास कितना है, y equal to x square, ठीक है ना।
Yes sir.
और हमारे पास ये वाली लाइन का इक्वेशन क्या है, y equal to x, y equal to x. तो मैं यहाँ पे y equal to x square है और दूसरा y इक्वल टू एक्स है, तो मैं यहाँ से y की वैल्यू उठा के इधर रख देता हूँ। तो ये क्या हो गया, x equal to x square, ठीक है ना।
Yes sir. Yes.
अब इसको क्या करता हूँ मैं, इधर लेकर के आता हूँ, तो ये बन जाएगा x square minus x equal to zero. इसको यहाँ ले गया तो येस और नो। इसको सॉल्व करता हूँ x square minus x equal to zero को, तो देखिए x square minus x equal to zero को यदि मैं सॉल्व करता हूँ कॉमन लेकर के, ठीक है ना, तो क्या हाल होंगे यहाँ पे, डार्क थोड़ा सा ले लूँ पेन।
Two one
तो यदि मैं इसको लेकर के सॉल्व करता हूँ तो यहाँ से x मैंने कॉमन ले लिया, ब्रैकेट में बचा x minus one equal to zero. तो या इधर x इक्वल टू जीरो या x इक्वल टू वन, तो या तो x इक्वल टू का पॉइंट कितना हो गया जीरो, और दूसरा पॉइंट क्या हो गया वन।
one
तो आपको कुल मिला के जीरो से लेकर के वन तक का एरिया फाइंड करना है, जीरो से लेके वन तक का एरिया आपको फाइंड करना है, ठीक है ना। फिर उसको क्या कर देंगे अपन, डबल कर देंगे। क्या कर देंगे, डबल। तो बताइए ऊपर कौन है, लाइन है कि पैराबोला है, लाइन है।
nine
नीचे क्या है, पैराबोला है। तो जीरो से लेके वन तक का, ये देखो डबल कर दिया है, कर दिया ना डबल।
yes
जीरो से लेके वन तक का लाइन का वाई डी एक्स और माइनस जीरो से लेके वन तक का परवलय का वाई डी एक्स।
Y
तो लाइन का वाई कितना भाई साहब, एक्स, और परवलय का वाई क्या है, एक्स स्क्वायर। बताओ बच्चों कर लोगे?
yes
ओके, सो सिंपल, आराम से करिए इस क्वेश्चन को, ठीक है ना। इस तरीके से ये क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है ना। और कल मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक बताई ही थी इसकी, इसकी शॉर्ट ट्रिक कितनी होती है, eight m square upon three m cube, eight m square upon sorry eight a square upon three m cube. तो उस तरीके से भी यदि आप चाहें तो उसका आंसर निकाल सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे eight a square upon three m cube यदि करेंगे तो भी आपको जो है उसको डबल बस करना पड़ेगा, बट है ना, उसको क्या करना पड़ेगा, डबल करना पड़ेगा, क्योंकि कल जो आपको शॉर्ट ट्रिक बताई थी मैंने, देख लीजिए थोड़ा सा विचार कर लेते हैं उस पर भी। कल हमारे पास जो परवलय था ये था और ये लाइन आ रही थी, तो भाई कल तो एक तरफ एक तरफ लिया था अपन ने, तो लाइन का नाम क्या है, y इक्वल टू एक्स, और परवलय का नाम क्या है, वाई स्क्वायर इक्वल टू ना ना एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना है, y।
Y
हाँ, तो x square equal to y, y square equal to x.
Y
नहीं, ये शॉर्ट ट्रिक इसलिए नहीं लगी क्योंकि वो जो शॉर्ट ट्रिक थी वो इस वाले परवलय के लिए थी, y square equal to four x के लिए थी। और आज हमारे पास जो परवलय है वो क्या है, x square equal to four a वाई, ठीक है ना। बट चेक कर लेता हूँ, शायद आंसर आ जाना चाहिए। एक बार लग रहा है मुझे कि आंसर शायद आ जाएगा, चलो कर लेते हैं, कोई बात नहीं। इसमें भी शायद वो शॉर्ट ट्रिक फिट हो जाए। तो y square equal to x है, तो फोर ए की वैल्यू कितनी हो गई वन, तो ए इज इक्वल टू कितना हो गया one upon four. Short trick क्या थी, eight a square upon three m cube, तो एट इंटू वन का स्क्वायर, ए का स्क्वायर कितना हो गया one by sixteen into three into m का क्यूब, एम कितना है भाई साहब वन है, क्योंकि रेखा क्या y equal to m x, m की जगह कौन खेल रहा, वन खेल रहा है, आठ से कट गए दो बार, तो एक बटे छः, एक बटे छः। और यही काम अपन को जो इधर किया है वही काम कहाँ करना है, इधर करना है। तो कितने का गुणा करेंगे, दो का, तो आंसर आया एक बटे तीन। चलो चेक कर लें कि भाई सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ओके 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 ओके, क्या बात है, बिल्कुल सही है। करेक्ट आंसर क्या है, एक बटे तीन, ठीक है ना। तो मतलब इसमें भी अपनी ये शॉर्ट ट्रिक जो है बिल्कुल फिट बैठ रही है, चाहे पैराबोला ऊपर वाला भी हो या नीचे वाला भी हो। तो एक नया रिजल्ट अपन को मिल गया y square equal to four x और x square equal to four a y में। यहाँ पर आप ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। कौन सी ट्रिक है, eight a square upon three m cube, ठीक है ना। बट केवल और केवल कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, अगर आप इसको सब्जेक्टिव में करके आएंगे तो आपको कुछ नहीं फ़ायदा होने वाला है, ठीक है बच्चों। मुकुल ठीक है, हम्म। चलिए अगला क्वेश्चन है। देखो ये पिछले वाले में क्या फ़ायदा था, पिछले वाले में आपको लाइन दी हुई थी, इस वाले में आपको लाइन नहीं दी हुई है, तो इस बार आपको लाइन बनानी पड़ेगी, ठीक है ना। ये क्वेश्चन भी बढ़िया है। आइए देखते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। कह रहा है समाकलन का उपयोग करते हुए एक ऐसे त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष one comma zero, two comma two, three comma one. तो सबसे पहले बड़े प्यार से आप अपना ट्रायंगल बना लो जिसके शीर्ष यानी कि वर्टेक्स कोने दिए हैं one comma zero, two comma two और थ्री कॉमा वन। तो लो भाई अपन ट्रायंगल बनाते हैं one comma zero, two comma two. तो एक ट्रायंगल बनाया आपने जिसका शीर्ष क्या है वन कॉमा जीरो, फिर क्या है दूसरा शीर्ष टू कॉमा टू और तीसरा शीर्ष क्या है थ्री कॉमा वन। ठीक है, ये आपने रफली बना लिया है कॉपी में। और अब देखिए ये आपका ट्रायंगल है, ये थोड़ा मेहनत लेगा आपसे, पिछले वाले क्वेश्चन से थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत लेगा। ये आपका ट्रायंगल जी, और ये जो है इस ट्रायंगल का आपको एरिया निकालना है। इस ट्रायंगल का आपको क्या निकालना है, एरिया। अच्छे से समझना भाई, इस ट्रायंगल का आपको एरिया निकालना है तो आपको करना क्या पड़ेगा, आपको सबसे पहले इन तीनों लाइंस का इक्वेशन बनाना पड़ेगा। जो ट्रायंगल की तीन भुजाएं आपके सामने दिखने वाली हैं, इन तीनों भुजाओं का आपको पहले समीकरण बनाना पड़ेगा। कौन-कौन सी भुजा, जिनको मैंने ग्रीन कलर से शेड किया है। देखिए यहाँ पर तीन भुजाएं हैं जिन जो आपको दिख रही हैं। एक तो ये भुजा है ए से लेके सी, एक भुजा है ए से लेके बी और एक भुजा है बी से लेके सी। तीनों भुजाओं का आपको समीकरण चाहिए। तो कैसे समीकरण निकालोगे? वही एलेवेंथ क्लास का फॉर्मूला, एक बिंदु है एक्स वन वाई वन, दूसरा बिंदु है एक्स टू वाई टू। तो दो बिंदु से जाने वाली रेखा का समीकरण क्या होता था? y माइनस वाई वन बराबर प्रवणता x two minus x one upon, उल्टा कर दिया मैंने, ऊपर y होता है नीचे x होता है ना, क्योंकि प्रवणता का फॉर्मूला होता है y two minus y one upon x two minus x one multiplied by x minus x one. चलिए मैं एक बता देता हूँ आपको, मैं ए से लेके बी निकाले देता हूँ। क्या निकाल देता हूँ? ए बी। तो ए बी का देखो x one y one x two y two, तो y minus y one, y two है टू, वाई वन है जीरो, वाई एक्स टू है टू, एक्स वन है वन अपॉन एक्स माइनस वन। हल कर दो, y इक्वल टू दो बटे एक, टू अपॉन वन हुआ टू और x माइनस वन, यानी y equal to two x minus का कितना हो गया? टू हो गया। क्लियर हुआ जी? तो ये इक्वेशन आपके पास हो गया, इस वाले का हो गया y equal to two x minus two, ठीक है।
Yes sir.
और सभी इक्वेशन को y की फॉर्म में लिखिए, जिसमें y नहीं भी आ रहा है, टू वाई आ रहा है, तो टू को इधर उधर ले जाइए। इस तरीके से आप इसका भी समीकरण निकाल पाओगे कि नहीं निकाल पाओगे? देखो दिखा देते हैं। तो पहले आपने तीनों रेखाओं के समीकरण आपको निकालने हैं। ये देखो, इसने तो भाई साहब ने समीकरण ही ना निकाले, डायरेक्टली कर दिया है। कैसे कर दिया? लो, मतलब समीकरण आपको निकालना सिखाया नहीं है, बट ये लिखा हुआ है। देखो y equal to two x minus two, वही जो मैंने बताया उसी को है ना, टू एक्स माइनस खोल देगा तो टू एक्स माइनस टू बन जाएगा। तो रेखा ए बी का समीकरण बना लिया। ऐसे ही आप जो है दूसरी रेखा का समीकरण बना लो। किसका बना लोगे? बी सी का। ऐसे ही आप किसका समीकरण बना लो? ए सी का। तीन समीकरण आपके पास हो गए, मतलब आपने यहाँ से निकाल लिया y किसका? बी सी का। फिर आपने यहाँ से किसका y निकाल लिया? वाई ए सी का। अब हो रही भाई साहब थोड़ी सी मेन वाली कहानी शुरू इस क्वेश्चन की। आपको क्या चाहिए? आपको इस ट्रायंगल के अंदर का एरिया चाहिए, है ना। देखना बहुत चमत्कारिक बातें हैं। ए से लेकर के बी तक का एरिया निकालो, मतलब y A B line. A B line कहाँ से जा रही है? एक से लेकर के दो तक। देखो इसका y शुरुआत कहाँ से हुई है? ए से, और कहाँ तक गई है? दो तक। तो ए से लेकर के बी तक का एरिया, तो वाई ए बी लिमिट कहाँ लगेगी? एक से लेके दो। बोलो यस। अब इससे क्या होगा भाई, आपका ए से लेकर के बी तक कौन सा एरिया शेडेड होगा पता है आपको? देखना मैं बना रहा हूं, ठीक है ना। ए से लेके बी तक जो आपका एरिया शेडेड होगा वो ये वाला एरिया शेडेड होगा। ये देखो, ये एरिया, ये एरिया शेडेड होगा ए से लेके बी तक की लाइन का, क्योंकि लाइन एकदम ऊपर की तरफ स्ट्रेट गई है ऐसे टाइप के, तो कितना एरिया शेड करेगी, लगभग लगभग ऐसे करेगी कि नहीं करेगी। अगली लाइन देखो भाई, बी से लेके सी, ये कितना एरिया शेड करेगी, देखो अगर आप इसको कर दोगे प्लस वाई, कौन सी लाइन है, बी सी, कौन सी लाइन है, बी सी। एरिया शेड करना है कहां से कहां तक, कहां से कहां तक, बी की शुरुआत कहां से हो रही है, दो से, और कहां तक भाई साहब, तीन तक, तो दो से लेकर के तीन तक का एरिया शेड करेगी। ये देखो, ये पूरा का पूरा दो से लेकर के तीन तक का एरिया ये पूरा का पूरा आपने शेड कर दिया, ठीक है ना। तीसरी लाइन कहाँ तक का एरिया शेड करेगी, देखो भाई साहब, दो से लेकर के तीन तक का एरिया ये इसने शेड कर दिया है ना, दो से लेकर के तीन तक का एरिया, सी का जो कोऑर्डिनेट है दो से लेकर के तीन यहाँ तक आएगा बच्चों। सी की स्टार्टिंग ये हुई है दो और ख़त्म ये हो रहा है, तो यहाँ तक का एरिया शेड होगा, सॉरी दो से लेकर के तीन। अब देखो, अब आपको क्या करना है, आपके पास यहाँ तक का एरिया आ गया। ये लाइन इन लोगों ने थोड़ी सी टेढ़ी बनाई है, इसलिए आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, है ना। ये जो लाइन इन लोगों ने बनाई है डायग्राम में, ये थोड़ी सी टेढ़ी बनाई है इन लोगों ने, क्योंकि भाई जो ये गिरेंगे ये नीचे की तरफ गिरेंगे, ऐसे टेढ़े नहीं गिरेंगे। ये थोड़ा सा आपको ये पॉइंट डी कंफ्यूज कर रहा है। भाई ये दो है तो दो का दो पॉइंट जीरो ऐसे टेढ़े में थोड़ा ना गिरेगा, नीचे गिरेगा ना, दो पॉइंट जीरो यहाँ पे आएगा, जिसकी वजह से क्या है, जैसे ये सी है, सी पॉइंट जीरो अपना यहाँ पे गिरेगा, ठीक ना। मैंने डायग्राम बनाया क्या इसका, मेरे पास तो पॉइंट ही नहीं थे, शायद मैंने इसका डायग्राम नहीं बनाया, मैंने तो बुक से उठा लिया है, कोई नहीं, समझते हैं। तो ये आपके पास देखिए, पहले आपने किसका एरिया निकाला, पहले आपने ये एरिया निकाला, फिर आपने ये वाला एरिया निकाला, पूरा एरिया आपके पास आ चुका है, एक चतुर्भुज बन चुका है। इस चतुर्भुज में से जो तीसरी लाइन का एरिया है कहाँ बनेगा, ये देखिए, बोलिए बनेगा कि नहीं बनेगा। अगर आप इस तीसरी लाइन के एरिया को पूरे सिस्टम के एरिया में से माइनस कर देंगे तो रह जाएगा केवल आपके पास क्या, ट्रायंगल। तो मैं एक लाइन में लिख रहा हूं, बताइएगा समझ में आए तो। वाई ए बी, सबसे पहले ए बी लाइन तक का एरिया कहाँ से कहाँ तक, वन से लेके टू तक, क्योंकि ये वन पॉइंट है, इसका ये पॉइंट टू गिरेगा यहाँ पर, तो वन से लेके टू। फिर plus Y B C line का एरिया कहाँ से कहाँ तक शेड करेगी, टू से लेके थ्री तक, टू से लेके थ्री तक वाई बी सी। अब इन दोनों एरिया का जो जोड़ बना हुआ है उसमें जो तीसरा एरिया है, बताओ प्लस करूं कि माइनस करूं, माइनस करेंगे, और लाइन है वाई ए सी और वन से लेकर के थ्री, क्योंकि जो ए सी लाइन जा रही है पूरी कहाँ से कहाँ जा रही है, वन से लेके थ्री तक। समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ, तो वन से लेकर के थ्री तक जो ए सी की लाइन गई है, ये गई है, इसका जो एरिया बनेगा उसको माइनस कर दीजिए। तो आइए देखते हैं इसको कैसे किया गया है। देखिए चार एरिया बनाए गए हैं, पहला वाला, दूसरा वाला, तीसरा वाला। तो पहले वाले और दूसरे वाले को जोड़ करके तीसरे वाले को माइनस कर दिया गया है। ये देखिए फर्स्ट वाला एरिया ए बी डी वो वाई वन लाइन का है, दूसरा वाला एरिया बी डी ई सी वो बी सी का है, और तीसरा वाला ए सी ई जो बनेगा वो आपका ए सी का है, और माइनस कर देंगे तो आपके पास रिक्वायर्ड एरिया आ जाएगा। बताइए बन जाएगा बच्चों, कर लोगे आप लोग इसको क्वेश्चन को कि नहीं कर पाओगे?
Yes sir.
ओके, तो इस तरीके से हमारा ये जो चैप्टर होता है परीक्षा बोध की बुक से कंप्लीट हो जाता है। मैंने आपको दो बुक्स दी हैं यहाँ पे, एक तो मैंने आपको दी है कि परीक्षा बोध, देखिए आपके जो सिलेबस में है वो केवल और केवल है एक वक्र का क्षेत्रफल एक्स एक्सिस के साथ, तो मुझे नहीं लगता है कि डिफ़िकल्टी इस लेवल की आएगी। हालांकि ये एक्स एक्सिस के साथ ही एरिया बोला गया है, तो ये क्वेश्चन मैं नहीं कह सकता हूँ कि इसको गायब कर दें बुक वाले, परंतु जैसे कुछ स्पेशल क्वेश्चन थे, ये देखिए दो वक्र के बीच का एरिया था, ये एरिया था, है ना। तो जैसे इस बार भी आपको अर्धवार्षिक परीक्षा में क्या आया था, एलिप्स आया था, क्या आया था, वृत्त आया था और एलिप्स आया था। तो एलिप्स में भाई साहब एक ही वक्र होता है और एक वक्र का एरिया आया था, तो वहाँ पे आपके पास में एक वक्र के आने के चांसेस ज़्यादा हैं। बट अपन ने तो इस चैप्टर को बड़े अच्छे से कंप्लीट कर ही लिया, तो कोई डरने की बात ही नहीं है। तो इसको कंप्लीट करने के बाद हमारा जो दूसरा काम है, हम लोग क्या करेंगे, परीक्षा अध्ययन। हम्म, एक और ज़रूरी बात, क्योंकि हम लोगों ने इस चैप्टर की पूरी एक्सरसाइज कर ली है, आप लोग को याद से इसके इसके ऑब्जेक्टिव लगाने हैं ज़रूर, क्योंकि देखो सब आज की हालत ये है कि क्वेश्चन तो बन रहे हैं बच्चों से मगर ऑब्जेक्टिव नहीं बन रहे हैं। तो इसके ऑब्जेक्टिव की प्रैक्टिस ज़रूर करके जाइए, कॉम्पिटेटिव की भी तैयारी होती है आपकी और आपका आत्मविश्वास भी बढ़ता है। तो इस चैप्टर को परीक्षा अध्ययन में स्विच करने के पहले जो है आप जो है इसके ऑब्जेक्टिव याद से सॉल्व कर लीजिए।